आज की हमारी इस वीडियो में हम हर्याना के राज्य यमुनानगर के बारे में विस्तृत रोप से जानकारियां प्राप्त करेंगे यमुनानगर जले की स्थापना दे 1st अव मवेंबर 1989 को हुई थी इसका क्षेत्र फल 1768 किलोमीटर है इसकी 4 तहसीले जगाधरी, चच्छरौली, बिलासकूर और रादौर है इसके 4 विधान सभाक शेत्र शेदेरा जगाधरी यमुनानगर रादौर है अब हम इसके एतिहास के बारे में जानकारी प्राप्त कर लेते हैं यमुनानगर जले के सम्राट अशोक का एक स्थान प्राप्त हुआ है यह अबिलेक ब्राहमी लिपी तथा प्राकृत भाषा में लिखा हुआ है इसक्खाम को 1356 ईस्वी में दोकरा से मुर्वा करे फिरोजशाह तुबलक ब्ली की फिरोजशाह कोटला में गलवा दिया यमुनानगर जले से सूद से एक अन्य प्राचीन अबिलेक मिला है प्रसिद इतिहासकार डॉक्टर केसी यादव के अनुसार दूसरी शताब्दी पूर्व यह अबिलेक समस्त भारत में बाराखडी की लिखाई का सबसी प्राचीन अबिलेक है यमुनानगर जले के जगाधरी गुलिया तथा शोध से भारी मात्रा में कुनिंद गन के सिक्के प्राप्त हुए हैं नोट तो पाराशुदु गुलिया नामक स्थान प्राचीन समय में अमबाला के अधीन आते थी परंतु वर्तमान में यमुनानगर जले के अधीन आते हैं गुरुद्वारा कपाल मोचल बिलासपूर गुरु गोविन सिंग जी ने 1687 में 52 दिन तक पड़ाव डाला था यमुनानगर जला गन्ना उत्पादन में पूरी राज्य में प्रथन स्थान पर है वनों की दृष्टी से यमुनानगर जला पंचकुला के बाद दूसरे स्थान पर है कालिश्वर क्षेत्र में शाल वचुनार के विक्ष पाई जाते हैं यमुनानगर जले में लाल मुदा पाई जाती है बिलासपूर पेपर मिल्की स्थापना 1929 में की गई थी यह उनन्त क्षेत्र के लिखने के मुद्रन करने के कागल्स का उत्पादन होता है सरस्वती शुबर मिल्की स्थापना 1930 में लाहुर यमुनानगर में स्थापित यह मी सरस्वती अद्योग लिमिटिग की यूनिट है एशिया की सबसे बड़ी अब्दुल्लापूर टिंबर मार्केट जो 1947 से चल रही है यमुनानगर में स्थापित है रेलवे केरिज तथा वेगन वक्षोप जिसकी स्थापना 1952 में जगाधरी में की गई थी जगाधरी स्थित रेलवे की यह वक्षोप भारत की एक मात्र वक्षोप है जहां शताब्दी एक्सप्रेस की मरम्मत का कारिया होता है हर्याना डिस्टलरी की स्थापना 1979 में की गई यहां पर उच्च गुनवत्ता की अलकोहल का उत्पादन होता है यमुना गैस लिमिटेड यमुना नगर में स्थापित की गई थी हाथी एवं अनुसंधान केंद्र यमुना नगर राजा शांतनू से संबंधित है इस कस्बे में एक कुआ है जिसका पानी गंगा जल की तरह पवित्र माना जाता है पश्चनी यमुना नहर विद्यूत केंद्र जिसकी स्थापनाद 29 अफ में 1986 को की गई थी इसकी प्रोड़क्शन कपैसिटी 62 40 मेगा वाट है ये भी यमुना नगर में स्थापित है यमुना नगर के बुद्धक अला में शोर विद्यूत केंद्र स्थापित किया गया है यहां की प्रमुक परेटन स्थन मिम्मलिक हित है ताजे वाला कम्पलेक्स, ग्रेपिनेलिन, पिंटेल, हतिनी कुंध मच्छवारों का स्वर्ब मच्छवारों का स्वर्ब हतिनी कुंध को कहा जाता है आईए अब हम कुछ मंदर मजार इत्यादी के बारे में जान लेते हैं कपाल मोचन और सोंसरों वो तीरत बिलास्कूर, छ्री कालेश्वर महादेव मत कालेश्वर, विश्व के प्रसिद 12 मतों में से एक नर नारायन की गुफा यमुनानगर, लोहागर का किला बिलास्कूर, चिटा मंदिर यमुनानगर, लगभग 70 वर्षपूर्व हनुमान जी की मूर्ती स्थापित की गई थी पंचमुखी हनुमान मंदिर, बिलास्कूर, सूर्यकूंद मंदिर, अमादलपूर, आदीबद्री नारायन मंदिर, बिलास्कूर, लकड़हरा मंदिर, जगाधरी, कपाल मोचन मेला, बिलास्कूर, पंचमुखी मेला, बिलास्कूर अब हम यहां के प्रमुख व्यक्तियों के बारे में जान लेते हैं संजीव राजपुत जो शूटिंग से सम्बंधित है और इन्हीं अर्जोन अवाड से सम्मानित किया जा चुका है सुनील दत जो एक एक्टर थे उनका निवास्थान भी यमुनानगर ही था भारोत तोलं से सम्बंधित करनम मलेश्वरी का निवास्थान भी यमुनानगर ही है किसान, ट्रेनुका, लाल टोपी बांध ये तीनू यमुनानगर में ही स्थापित है सरस्वती नदी को पुनर जीवित करने के लिए सरस्वती नदी को पुनर जीवित करने के लिए दर्शन लाल ने वर्ष 1999 में सरस्वती शोध संस्थान बनाया था यमुना नदी यमुनानगर के ताजावाला से हर्याना में प्रवेश करती है चौदरी देवी लाल पाक यमुनानगर में स्थापित है सरस्वती विकास बोग का अध्यक्ष मुख्यमंत्री होता है खिजराबाद का नाम बदल कर प्रतापनगर कर दिया गया है मुस्तफाबाद का नाम बदल कर सरस्वती नगर कर दिया गया है यमुनानगर के तोपारा कला गांव में देश का सबसे बड़ा अशोक चक्र जिसकी उचाई 30 फीट है का उध्धाटन 5 जैनुरी 2019 को किया गया था महर्शी व्यास की कर्म स्थली बिलासक और यमुनानगर है फर्याना का पहला शहर जहां CCTV सिस्टम लागू किया गया था यमुनानगर है इसी के साथ हमारी आज की वीडियो में इतना ही अगर वीडियो पसंद आई हो तो लाइक करें कमेंट करें सबस्क्राइब करें